नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Wasim Rizvi से रिलेटेड एक न्यूज निकल के आ रही है, थोड़ा कंट्रोवर्सी में रहा ये टॉपिक। इस पर्टिकुलर टॉपिक में क्या हुआ है इसके बारे में बात करूंगा, और ओवरऑल India में अगर कोई इंसान अपना धर्म बदलना चाहता है तो उसका प्रोसीजर क्या है। मान लो मुस्लिम है हिंदू बनना चाहता है, हिंदू है मुस्लिम बनना चाहता है, क्रिश्चियन है हिंदू बनना चाहता है, मुस्लिम है क्रिश्चियन बनना चाहता है, तो क्या प्रोसेस है ओवरऑल, गवर्नमेंटल प्रोसेस क्या है, उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल को क्या करना है, अलग अलग धर्म के लिए अलग अलग क्या प्रोसेस है, उसको भी इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बहुत ही कम समय में समझने की कोशिश करेंगे। यहां पे न्यूज क्या निकल के आई कि Wasim Rizvi साहब ये एक्स चेयरमैन है शिया वक्फ बोर्ड के, ठीक है। वक्फ बेसिकली एक ऐसा बोर्ड होता है जो कि रिलीजियस प्रॉपर्टीज को देखता है, रिलीजियस लैंड को देखता है। तो इन्होंने Hinduism में कन्वर्ट कर लिया, अब इनका नाम हो गया है जितेंद्र नारायण शाह त्यागी। तो इस न्यूज को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। एक्चुअली में Wasim Rizvi साहब पहले ही आप कह सकते हैं कि कुछ हद तक इस्लाम के अगेंस्ट स्टेटमेंट दे चुके हैं, ऐसा इनके बारे में बोला जाता है। और रिसेंटली दासना टेम्पल इन गाजियाबाद में इन्होंने अपना धर्म परिवर्तन किया। ओके, इन्होंने ये बोला है कि ठीक है, जब मैं मर जाऊंगा तो मुझे दफनाना मत, मेरे को जलाना हिंदू क्रेडेंशियल्स के हिसाब से। तो इस प्रकार की बातें ओवरऑल यहाँ पे निकल के आई हैं। पहले जो इनकी हिस्ट्री रही है तो रिसेंटली इन्होंने 4 नवंबर को एक बुक रिलीज की और उस बुक में ऐसा बताया जाता है कि इन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद साहब के बारे में कुछ गलत बातें लिख दी हैं। तो जो असदुद्दीन ओवैसी हैं, प्रेसिडेंट है ऑल India मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन के, जो कि हैदराबाद के एमपी भी हैं, उन्होंने इनके खिलाफ एक एफआईआर फाइल की। Wasim Rizvi का यह भी बोलना है कि इस पर्टिकुलर बुक के चलते इनको बहुत सी धमकियां आई हैं, ठीक है। एक और चीज के लिए यहाँ पे Wasim Rizvi news में रहे जो कि मैंने अपने करंट अफेयर्स में भी कवर की थी। सुप्रीम कोर्ट में मार्च 2021 में एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन गई और उस पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में Wasim Rizvi ने बोला कि ये जो होली बुक है इस्लाम की कुरान, इस कुरान, इसमें से कुछ वर्सेस बहुत वायलेंट है, इनको हटाने की जरूरत है। तब समझिए बहुत बड़ी बात है। जैसे कि हमारी हिंदू धर्म में गीता हो गई, वैसे ही मुस्लिम धर्म में आपकी कुरान है, क्रिश्चियनिटी में बाइबल है। तो कुरान के अंदर कुछ पर्टिकुलर वर्सेस को हटाने के लिए एक पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में दायर करना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इनकी इस पर्टिकुलर रिक्वेस्ट को एंटरटेन भी नहीं किया Wasim Rizvi की, उल्टा Wasim Rizvi के ऊपर पचास हजार रुपए का फाइन भी लगा दिया कि तुम कैसी उल्टी सीधी पिटीशन यहाँ पे लेके आते हो। Wasim Rizvi ने यहाँ पे बोला था कि कुरान के 26 वर्सेस को आप हटाइए चूंकि ये वर्सेस टेररिज्म फैलाते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने इनकी बात नहीं मानी, इनकी रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दिया, ओवरऑल पचास हजार रुपए का फाइन लगा दिया। उसके बाद आप देखोगे कि Wasim Rizvi तब से बहुत सारे अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे बोल रहे हैं कि मुझे धमकी आ रही है, ये मुस्लिम्स मुझे मार देंगे, मुझे बहुत प्रकार के डेथ थ्रेट्स आ रहे हैं, मेरा गर्दन काट दी जाएगी, इस प्रकार की बहुत सारी बातें यहाँ पे उठ रही हैं। पाकिस्तान में होते तो डेफिनेटली अब तक शायद ऐसा हो चुका होता, India में कम से कम टॉलरेंस लेवल लोगों का इतना है कि ये सब नहीं हुआ।
ठीक है, जो कि एक अच्छी बात है। फिर 2019 में इन्होंने एक फ़िल्म प्रोड्यूस की थी, कंट्रोवर्शियल फ़िल्म, जिसका नाम है राम की जन्मभूमि। इसमें भी ये थोड़ा बहुत कंट्रोवर्सी में रहे, न्यूज़ में रहे। तो अब इस पर्टिकुलर कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो एक चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है कि जो धर्म परिवर्तन का प्रोसेस है ये क्या है। वैसे मैं आपको बता दूँ कि Wasim Rizvi पहले काफ़ी इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिशियन रह चुके हैं। समाजवादी पार्टी के साथ ये एसोसिएटेड थे। एक समय पे समाजवादी पार्टी के एक बड़े फ़ेमस लीडर हैं आज़म खान। आज़म खान का नाम जो भी यूपी में रहता है उसने सुना होगा, तो उसके काफ़ी करीबी माने जाते थे। लेकिन बाद में जब योगी आदित्यनाथ की सरकार आई तो ये प्रो बीजेपी हो गए, ऐसा कहा जाता है। अब हम बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ की, जिसके लिए ये पर्टिकुलर वीडियो लेके आया हूँ मैं, इस पर्टिकुलर टॉपिक को उठाया मैंने, वो है the legal procedure for religion change in India. India में रिलीजन कैसे चेंज किया जाता है, क्या हम चेंज कर सकते हैं? तो जी हाँ, article 15 of the Indian constitution के हिसाब से freedom of religion fundamental right है। तो ये आपका फंडामेंटल राइट है, आप कौन से धर्म को फॉलो करना चाहते हो। India एक सेक्युलर कंट्री है, यहाँ पे हर इंडिविजुअल के पास अपने धर्म को प्रैक्टिस करने की और प्रमोट करने की पूरी की पूरी आजादी है। इसमें आप अपना वॉलंटरी तरीके से धर्म परिवर्तन भी कर सकते हैं। आप अपनी खुद के बिलीफ की वजह से, डिवोर्स की वजह से या मैरिज की वजह से। मैरिज की वजह से जो धर्म परिवर्तन है वो थोड़ा प्रॉब्लम में चल रहा है। बहुत सारी अलग अलग राज्य की सरकारें लव जिहाद को लेके धर्म के नाम पे, मतलब शादी के नाम पे जो धर्म बदलाव है ना, इसके ऊपर कुछ नियम कानून लेके आ रही है। वो एक अलग कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, उसके बारे में मैं पिछले एक साल से अपने डेली एडिटोरियल्स में बातचीत कर रहा हूँ, जब भी ऐसा कोई टॉपिक न्यूज में आता है। आपको याद होगा कि हरियाणा में एक इंसिडेंट हुआ था अनफॉर्चुनेट, एक मुस्लिम लड़के ने खुलेआम एक हिंदू लड़के को खींचने की, खींच के अपनी गाड़ी में बैठाने की कोशिश की, वो बैठी नहीं तो उसको गोली मार दी। बाद में पता चला कि वो जो मुस्लिम लड़का था वो बहुत इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिकल फैमिली का था, वो लड़की की नॉर्मल घर की थी और सिर्फ इसलिए मार दिया क्योंकि वो उस लड़की उसके साथ शादी करने को तैयार नहीं थी। तो इस पर्टिकुलर इंसिडेंट के बाद लव जिहाद को लेके ओवरऑल भारत के बहुत सारे राज्यों ने इस प्रकार के नियम कानून निकाल दिए कि शादी के आधार पर आप धर्म परिवर्तन नहीं कर सकते। ठीक है, हालाँकि अगर आप एक ब्रॉड इंटरप्रिटेशन लेके चलें article 15 of the Indian constitution का, तो शादी अगर आप किसी दूसरे धर्म के पर्सन के साथ कर रहे हैं तो आप अपनी मर्जी से धर्म परिवर्तन कर सकते हो। तो धर्म परिवर्तन करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, एक रिलीजन चेंज का एफिडेविट तैयार करना है। ठीक है, तो स्टैम्प पेपर के ऊपर रिलीजन चेंज का एफिडेविट होगा। स्टैम्प पेपर इसलिए होता है क्योंकि देखिए स्टैम्प पेपर अगर आप खरीद रहे हो मतलब आप सरकार को एक प्रकार का रेवेन्यू दे रहे हो, चाहे पचास रुपए का हो, सौ रुपए का हो, पांच सौ रुपए का हो। तो अगर आपने स्टैम्प पेपर पांच सौ रुपए खरीदा, उसके लिए पांच सौ रुपए दिए, तो वो पांच सौ किसके पास गए? सरकार के पास गए। ठीक है भाई, तो इस स्टैम्प पेपर पे आपका पुराना धर्म, आपका नया धर्म, जो भी आपका एड्रेस पता है वो लिखा होगा, नोटराइज्ड स्टैम्प पेपर होगा ये। फिर उसके बाद आप क्या करोगे कि किसी अच्छे खासे पढ़े जाने वाले अखबार में एक एडवर्टीजमेंट छपाओगे जहाँ पे आप प्रॉपर तरीके से अनाउंस करोगे कि हाँ भाई मैं वॉलेंटरली अपना धर्म परिवर्तन कर रहा हूँ, इस धर्म से दूसरे धर्म में जा रहा हूँ। न्यूज़पेपर में खबर क्यों छपाई जाती है? इसलिए छपाई जाती है ताकि ओवरऑल आप अपना धर्म परिवर्तन कर रहे हैं सबको पता चल जाए।
तो इससे अगर आपके धर्म परिवर्तन करने में किसी को ऑब्जेक्शन है तो वो सामने आके बोल सके। आप धर्म परिवर्तन किसी इलिसिट वजह से, किसी इलीगल वजह से करवा रहे हो तो वो सामने आ सके। तो आप ओपनली डिक्लेयर कर रहे हो कि हाँ भाई मैं धर्म परिवर्तन करवा रहा हूँ और आपके धर्म परिवर्तन करवाने के पीछे कोई अल्टीरियर मोटिव नहीं है, इसलिए आपको एक एडवर्टीजमेंट प्लेस करना है न्यूज़पेपर में। फिर नेक्स्ट होता है गैजेट प्रोसीजर, नेशनल गैजेट। ये क्या है? तो ये एक ऑनलाइन रिकॉर्ड है जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट पब्लिश करती है। तो इस पर्टिकुलर गैजेट में ओवरऑल आप कह सकते हो कि हमारे देश के जो बहुत सारे इंडिविजुअल्स हैं उनका नाम लिखा हुआ। तो कुल मिला के इस गैजेट में जो भी इंडिविजुअल्स हैं उनका धर्म वगैरह भी लिखा हुआ है। तो आपने स्टैम्प पेपर पे रिलीजन चेंज एफिडेविट दिया, उसके बाद आपने एडवर्टीजमेंट प्लेस किया, उसके बाद इस कंसर्न्ड गैजेट में आपके नाम के अगेंस्ट जो रिलीजन है उसको भी तो चेंज करना है ना भाई। अब रिलीजन चेंज करवा रहे हो तो ज्यादातर केसेस में नाम भी आपका बदल जाएगा। ओके, तो गैजेट प्रोसीजर में आप नेशनल गैजेट को ये इन्फॉर्म करते हो कि भाई देखिए मेरा ये नाम था, मेरा ये धर्म था, मैं अपना धर्म ये बदल रहा हूं, अगर आप नाम बदल लो तो वो भी यहाँ पे बता दिया जाता है। और फिर गैजेट में आपका नाम छपने में लगभग 60 बिजनेस दिन तक लगते हैं और एक बार ई गैजेट में आपका नया नाम और नया धर्म छप गया, मतलब ओवरऑल फॉर्मली आपका धर्म परिवर्तन हो गया। तो ओवरऑल ये पूरा का पूरा तरीका है। अगर भारत के तीन सबसे बड़े धर्मों की बात की जाए, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी और Hinduism, तो इसमें कैसे धर्म परिवर्तन होता है, इनके स्पेसिफिक क्या तरीके हैं धर्म परिवर्तन के। तो अगर आप इस्लाम में कन्वर्ट होना चाहते हैं, इस्लाम को कबूल करना चाहते हैं, तो उस केस में आपको अपनी लोकेलिटी की एक मस्जिद में जाना पड़ेगा और वहां पे शहादा पढ़ना पड़ेगा in the front of a मौलवी और दो मेजर विटनेसेस होंगे। जब शहादा परफॉर्म हो रहा होगा, परफॉर्म हो जाएगा और दो विटनेसेस के सामने परफॉर्म होगा, तो जो मौलवी साहब होंगे उस मस्जिद के, वो आपको एक कन्वर्जन सर्टिफिकेट देंगे जो कि उस मॉस्क के लेटर हेड पे होगा। साथ साथ एक शहादा सर्टिफिकेट, बेसिकली इस कन्वर्जन सर्टिफिकेट को शहादा सर्टिफिकेट ही कहा जाता है। और इस सर्टिफिकेट पे किस दिन आपका कन्वर्जन हुआ और कौन कौन से विटनेसेस वहां पे थे उनके नाम भी लिखे होंगे। ठीक है, एक बार ये कन्वर्जन सर्टिफिकेट आपको मिला, मतलब आप इस्लाम को कबूल कर चुके हैं प्रॉपर तरीके से, उसके बाद आप इस्लामिक प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हो सकते हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर कन्वर्जन सर्टिफिकेट के साथ साथ एक application form for notification in the official government gazette, तो भाई सरकारी प्रक्रिया भी तो पूरी करनी है, सरकारी गैजेट में जो आपका नाम लिखा है, धर्म लिखा है, उसको भी तो बदलना है। तो इस शहादा सर्टिफिकेट के साथ साथ आपको यहाँ पे एक सरकारी सर्टिफिकेट भी भरना होगा जो कि सरकार को यह बताएगा कि हाँ भाई ऑफिशियली आपने अपना धर्म कन्वर्ट कर लिया है। फिर मान लो किसी को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट होना है, तो आप चर्च में जाइए, चर्च में आपके साथ एक बैप्टिज्म प्रोसीजर फॉलो होगा और उस प्रोसीजर के बाद आपको एक नया क्रिश्चियन नाम दिया जाएगा और एक कन्वर्जन सर्टिफिकेट दिया जाएगा।
इस कन्वर्जन सर्टिफिकेट के साथ साथ भी आपको भारत सरकार का एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा, जिसमें यह लिखा होगा कि ठीक है भाई, आप गवर्नमेंट गैजेट को यह बता रहे हो कि हाँ भाई मेरा नया नाम ये है, नया धर्म ये है। हिंदू धर्म में इस प्रकार का कोई फॉर्मल प्रोसीजर नहीं है। जैसे क्रिश्चियन धर्म में बैप्टिज्म प्रोसीजर है, मुस्लिम धर्म में शहादा है, उस प्रकार से हिंदू धर्म में ऐसा कुछ भी नहीं है। हिंदू धर्म में अगर आपको लगता है कि आप हिंदू धर्म की मान्यताओं को मानते हो और ओवरऑल स्क्रिप्चर्स को स्टडी करना चाहते हो तो आप आर्य समाज के किसी भी मंदिर में चले जाइए, वो आपके थॉट प्रोसेस को और ओवरऑल आपकी मर्जी को जान के आपको Hinduism में कन्वर्ट कर देंगे और आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ कन्वर्जन दे देंगे। और उसके साथ साथ भी आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा जिसमें ये लिखा होगा कि भाई आप नेशनल गैजेट को इन्फॉर्म कर रहे हैं कि हाँ भाई आपका नाम बदल गया है, आपका धर्म बदल गया है। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा प्रोसीजर है यहाँ पे धर्म के कन्वर्जन का। तो धर्म के कन्वर्जन के प्रोसीजर के कंटेक्स्ट में मैंने यहाँ पे आपको कुछ बेसिक इन्फो दी है। Thank you for watching. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है। और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें दोस्तों, आपके ज्वाइन बटन दबाने से काफी मदद मिलती है, तो please click the join button if possible. Have a great day, good bye, ध्यान रखिए अपना।